हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे अदानी एनर्जी सॉल्यूशन की। आधे परसेंट की गिरावट के साथ बंद रहा। अभी भी इसके अंदर जो है तेज़ी की उम्मीद लग रही है, क्योंकि यहाँ पर आज के दिन देखें जूम करके आज के दिन की जो गिरावट है, सबसे पहले तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो मार्केट के अंदर गिरावट रही इसी वजह से रही, कहीं ना कहीं ऐसा ही लग रहा है मार्केट के अंदर। अभी हम वो भी देखेंगे निफ्टी का हाल अच्छा खासा प्रेशर रहा, लेकिन इसके अंदर ज़्यादा गिरावट नहीं आई, ये भी अभी जो है अच्छी बात रही। साथ साथ यहाँ पर इसने जो है ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया था इस दिन, उसके बाद कल भी जो है ट्रेंड लाइन के आसपास इसने जो है सपोर्ट लिया था। आज भी अगर आपने देखा वहीं पर जो है सपोर्ट लिया है। तो ट्रेंड लाइन हो या फिर कुछ इंडिकेटर्स हो, टेक्निकल चार्ट हो, वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। जैसे कि आज भी देखा बिल्कुल ट्रेंड लाइन के आसपास इसने सपोर्ट लिया, एक हज़ार पचपन का लो बनाया, वहाँ से थोड़ी सी रिकवरी भी देने की कोशिश की। आज भी अगर देखें तो वॉल्यूम जो है अच्छा खासा रहा। आज के दिन भी अगर देखेंगे चौदह लाख की जो है डिलीवरी उठी है। यहाँ पर डिलीवरी वॉल्यूम अगर आप देखें और इसको आप हज़ार रुपये का शेयर, इसके ऊपर का शेयर है तो आप कैलकुलेट खुद कर कर देख सकते हैं कि कितने रुपए की यहाँ पर जो है बाइंग हुई है। तो आज भी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि अच्छी खासी यहाँ पर डिलीवरी उठी है और ये पिछले कई दिनों से चल रहा है। और यहाँ पर निफ्टी की बात करें तो आप देख सकते हैं ऊपर में इसका हाई ज़रा देखिए, उसके बाद ढाई सौ पॉइंट की जो है इसके अंदर गिरावट आई थी निफ्टी के अंदर, बाईस हज़ार के आसपास से हल्का सा बाउंस बैक देने की कोशिश की। तो कहीं ना कहीं इस वजह से ही जो इसके अंदर ऐसा लग रहा है कि ये करेक्शन थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आई। बाकी आप भी देखें तो कल के दिन भी अगर देखेंगे तो अच्छा खासा वॉल्यूम था, आज भी जो है वॉल्यूम अच्छा खासा था। सवेरे थोड़ा सा सुस्त जो है मामला था, उसके बाद अच्छा वॉल्यूम रहा। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे पंद्रह मिनट का ये चार्ट है, आखिर में जो है थोड़ी सी बिकवाली यहाँ पर देखने को मिली। ये थोड़ा सा चिंता का विषय भी लग रहा है और नहीं भी लग रहा है, because कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये हो सकता है कि इंट्राडे प्लेयर्स ने जो है यहाँ पर ये बिकवाली की हो, जिन्होंने यहाँ पर बाइंग की होगी उसने। और यहाँ पर अगर आप देखें कि अच्छा खासा वॉल्यूम था पूरे दिन, लेकिन आखिर में ये जो गिरावट आई वो कम वॉल्यूम के साथ आई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तो ये थोड़ा सा एक मतलब कि हो सकता है कि इंट्राडे प्लेयर्स ने यहाँ पर बिकवाली कर दी हो और कल के दिन वापस से बाउंस बैक आने की भी संभावना हो सकती है अगर मार्केट का साथ रहा, मार्केट एटलीस्ट स्टेबल भी रहा तो भी जो है ये वापस से कल बाउंस बैक देने की कोशिश कर सकता है। और अब कौन से वो लेवल हो सकते हैं, अगर उसको ये क्रॉस कर दे तो अच्छा रह सकता है। तो वो जो है पहले तो ये दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज जो कि एक हज़ार पचहत्तर के आसपास है, काफ़ी दिन यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर बात करें तो इसके ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है, वहाँ पर स्ट्रगलिंग कर रहा है। सपोर्ट की बात करें तो एक हज़ार बयालीस के आसपास का प्राइस लग रहा है, वहाँ पर है पचास वीक पचास दिनों का मूविंग एवरेज और उसके नीचे का भी एक लेवल है वो है एक हज़ार और बीस का जोन, वो भी हम आगे देखेंगे। उससे पहले वीकली चार्ट को आप देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि हमने कल भी चर्चा की थी कि ग्यारह सौ से ग्यारह सौ तीस तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है और पचास वीक का मूविंग एवरेज वहाँ पर है। अगर इस लेवल को क्रॉस करता है तब जो है ये दो सौ वीक के मूविंग एवरेज तक भी जा सकता है, जो कि बारह सौ पचास से तेरह सौ रुपये के आसपास का जोन है। अब आगे देखें इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज, तो यहाँ पर भी आगे देखें तो परसों ही जो है इसने ऊपर ये इसने निकला था जब ट्रेंड लाइन पर ब्रेकआउट हुआ था। आज भी जो है इंट्राडे में इसके नीचे का लो बनाया लेकिन वापस से ऊपर चला आया, तो अभी भी इसके ऊपर ये बरकरार है, तो ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ जो है वो बनी हुई है।
बुलिंजर बैंड को देखें तो इसकी ऊपरी लाइन ग्यारह सौ रुपये के आसपास, निचली लाइन एक हज़ार बीस के आसपास। इसीलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये एक हज़ार बीस का जो जोन है ये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। तो एक हज़ार बीस, एक हज़ार चालीस के ऊपर जब तक है तब तक ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ जो है वो बनी हुई है। अभी इसकी मिडल लाइन जो है बुलिंजर बैंड की उसके आसपास ये काम कर रहा है। और आगे देखें एम ए सी डी को, तो यहाँ पर जो है एक बुलिश क्रॉसओवर बना हुआ है। आज भी जो है स्ट्रेंथ यहाँ पर दिख रही है, एक ग्रीन कलर का बार बना है। और आगे देखें इसके फिबोनाची के रिट्रेसमेंट, जिनको नहीं पता उनको बता दूँ, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की ये जो तेज़ी आई थी उनके रिट्रेसमेंट है। लेवल्स के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस जो है हो सकते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे तो इसके जो सपोर्ट की बात करें, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की, तो वो जो है इसका 50% का रिट्रेसमेंट जो कि 980 के आसपास है, वहाँ पर इसको मिल सकता है। और अगर रजिस्टेंट की बात करें तो ग्यारह सौ तीस रुपये का जोन जो कि वहाँ पर है 78% का रिट्रेसमेंट। तो ये अभी एक ऐसा लग रहा है कि एक शॉर्ट टर्म में रेंज बनी हुई है। नीचे में 980 यानी कि 975 के आसपास, ऊपर में देखें तो 1130 के आसपास। तो ये डेढ़ सौ रुपये की जो है अभी रेंज बनी हुई है कहीं ना कहीं यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर देखें तो एक रेंज बाउंड अभी हो चुका है ये। और इसके अंदर यहाँ पर तेज़ी की संभावना इसलिए मुझे लग रही है कि अगर आप यहाँ से अगर शुरुआत करेंगे, यहाँ जो ये जो निचले बार है ये वॉल्यूम का बार है, यहाँ पर वॉल्यूम कम था, यहाँ पर वॉल्यूम कम था, लेकिन यहाँ से लेकर यहाँ तक की अगर बात करें तो एक वॉल्यूम के अंदर जो है स्पाइक आया ऐसा लग रहा है। और डिलीवरी वॉल्यूम भी अच्छा खासा यहाँ पर हो रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि एक्यूमुलेशन अच्छा खासा हुआ है इस लेवल के आसपास। और यहाँ पर इसने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी दिया। तो अब अगर सब कुछ सही रहता है, मार्केट का साथ रहता है, तो इसके अंदर जो है तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। और कौन से वो लेवल हो सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं। कल की अगर एक ट्रेडिंग रेंज की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नीचे में एक हज़ार और चालीस के आसपास, ऊपर में देखें तो एक हज़ार और नब्बे के आसपास का जोन। और अब सपोर्ट और रजिस्टर भी हम देख लेते हैं। नीचे में अगर सपोर्ट, पहला सपोर्ट अगर देखें नज़दीकी जो कि लग रहा है एक हज़ार पैंतालीस, उसके बाद देखें तो एक हज़ार और बीस के आसपास का जोन, ये नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं। दूर के सपोर्ट की बात करें तो एक हज़ार से लेकर नौ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का प्राइस। रजिस्टेंस की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आज इसने जो हाई बनाया था, पहला रजिस्टेंस अभी भी यही बना हुआ है। अगर इसको पार करता है तो उसके बाद ग्यारह सौ रुपये से लेकर ग्यारह सौ तीस तक जा सकता है। यहाँ तक जाने की इसकी संभावना लग रही है ग्यारह सौ तीस तक। अगर ग्यारह सौ तीस को क्रॉस करता है तो वापस के इसके अंदर जो है बारह सौ से साढ़े बारह सौ तक भी ये जाने की इसकी संभावना रह सकती है। तो इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो कल का भी वीडियो जरूर देखिएगा। कल के दिन मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर वापस से एक जो है बाउंस बैक देने की संभावना इसकी रह सकती है, क्योंकि आज ट्रेंड लाइन के जो सपोर्ट है वो इसने नहीं तोड़ा, इक्कीस दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है, तो सब कुछ बढ़िया रहता है, तो वापस से कल तेजी आने की संभावना हो सकती है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, अब कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मैच्योरिटी के साथ खुद ही ले। वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.